प्रिय विद्यार्थियों, हिंदी साहित्य कक्षा में आपके उज्जवल भविष्य की कामनाओं के साथ आपका हार्दिक स्वागत, हार्दिक अभिनंदन। परीक्षा की तारीखें तय हो गई है और शीघ्र ही आपका परीक्षा कार्यक्रम घोषित कर दिया जाएगा कि आपकी परीक्षा किस प्रकार होगी। तो इतने कम समय में हमें बहुत अधिक तैयारी करनी है और यदि आप जैसे उच्चतम अंक प्राप्त करना चाहते हैं, सौ में से सौ अंक भी प्राप्त करना चाहते हैं, तो उसके लिए आपको कुछ स्किल्स की आवश्यकता होती है, कुछ ऐसी कुशलताएँ होती है जो एक विद्यार्थी के पास होनी चाहिए। और मेरा और इन ऑनलाइन कक्षाओं का यही उद्देश्य है कि हिंदी साहित्य के विद्यार्थी बहुत ही अच्छी प्रवीण शैली में अपने उत्तर लिखे। यदि वीडियो पसंद आए तो आप इन वीडियोज़ को शेयर करें, सब्सक्राइब करें और अपने रिश्तेदारों, अपने दोस्तों को भी अधिक से अधिक भेजें ताकि हिंदी साहित्य में वे विद्यार्थी इसका लाभ उठा सकें। आज की कक्षा में आइए हम शुरू करते हैं। आज की कक्षा में हम पढ़ेंगे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जिसका साहित्यिक परिचय पढ़ेंगे, व्याख्या पढ़ेंगे जो राम की शक्ति पूजा से ली गई है, और इसका काव्य सौंदर्य क्या है वो पढ़ेंगे और मुख्य प्रश्नोत्तर पढ़ेंगे। काव्य सौंदर्य आपको इसलिए पढ़ाया जा रहा है कि काव्य सौंदर्य पढ़ने के बाद आप राम की शक्ति पूजा पाठ में से कोई भी प्रश्न आता है तो उसका उत्तर आप आसानी से दे सकेंगे। यानी जिस पाठ की का काव्य सौंदर्य पढ़ लिया, अर्थात अपन भाव पक्ष और कला पक्ष दोनों पढ़ लेते हैं तो उसमें सारे प्रश्न आ जाते हैं। यानी उसमें लघुत्तरात्मक भी आ जाता है, निबंधात्मक भी आ जाता है और अति लघुत्तरात्मक भी आ जाता है। इसलिए आपको काव्य सौंदर्य का अध्ययन करना बहुत आवश्यक है। काव्य सौंदर्य का अध्ययन करने के पश्चात आप किसी भी प्रश्न का उत्तर अच्छी तरह से दे सकेंगे। तो आइए हम शुरू करते हैं। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला। सबसे पहले इसका परिचय देखिए। परिचय में आपको इस प्रकार लिखना है इसका। सबसे पहले आप जैसे मोबाइल है, मोबाइल की स्क्रीन को आप इस प्रकार कर लीजिए, यानी क्षितिज में कर लीजिए ताकि बड़े अक्षर दिखें और आप अच्छी तरह से इनको पढ़ सकें। तो आप सबसे पहले लिखेंगे ऊपर परिचय, जैसे आपने कैसे देखा है इस प्रकार लिखना है, यानी सूर्यकांत त्रिपाठी निराला साहित्यिक परिचय। सूर्यकांत त्रिपाठी निराला ऐसे लिख करके कॉपी में इस प्रकार आगे लिखो साहित्यिक परिचय। फिर आपको वो शुरू करना है यहाँ से, और आप जैसे ध्यान से सुनते जाएंगे कि किस प्रकार आपको एक शैली में लिखना है। छायावादी युग के प्रमुख स्तंभों में से एक मुक्त छंद के प्रवर्तक सूर्यकांत त्रिपाठी निराला का जन्म कान्यकुब्ज ब्राह्मण कुल में पिता श्री राम सहाय त्रिपाठी के घर 21 फरवरी अठारह सौ सत्तानवे को मेदिनीपुर पश्चिम बंगाल में बसंत पंचमी के दिन हुआ। इस प्रकार लिखना है। उनके पिता पंडित राम सहाय, जिनका राज दरबार में पर्याप्त सम्मान था, निराला जी का जीवन संघर्ष में रहा। मात्र तीन वर्ष की अबोध अवस्था में ही इनके माताजी का स्वर्गवास हो गया। घर में बड़े बड़े संगीत आचार्यों का आना जाना बना रहता था, क्योंकि इनके पिताश्री जो थे वो राज दरबार में एक पंडित थे। तो राज दरबार में पंडित होने के कारण बड़े बड़े संगीत आचार्यों का इनके घर आना जाना था, इसलिए वो संगीत विद्या की ओर आकृष्ट हो गए। यानी यह हम इनके जीवन से देख सकते हैं कि जिस घर में जैसा संस्कार, यानी जिस प्रकार के संस्कार होते हैं, जैसे मान लो शिक्षा का माहौल होता है तो वहाँ बच्चे हैं वो भी शिक्षाएं प्राप्त करते हैं। तो संगीत विद्या की ओर आकृष्ट हुए। विद्यार्थी जीवन में ही उन्होंने सदग्रंथों का पठन पाठन किया, जिससे दर्शन शास्त्र में अभिरुचि हो गई। निराला जी घुड़सवारी में भी प्रवीण थे। तेरह वर्ष की अवस्था में ही उन्हें शादी के बंधन में बांध दिया गया, यानी 1910 में ही उनका विवाह हो गया था। आगे देखिए, कुछ समय पश्चात कुछ समय पश्चात ही उनकी पत्नी स्वर्ग सिधार गई, यानी युवावस्था में ही उनकी पत्नी है वो स्वर्ग सिधार गई थी। पिताजी तो पहले ही चल बसे थे। अपनी अब उनके साथ कोई नहीं रहा, क्योंकि माँ की पहले मृत्यु हो गई और उसके बाद पत्नी, उससे पहले पिताजी, इनका स्वर्गवास हो जाने के कारण अपनी दो संतानों के साथ निराला जी महिषा दल में नौकरी करने लगे वेस्ट बंगाल। और पत्नी की मृत्यु से इनके हृदय पर ऐसा धक्का लगा कि नौकरी छोड़कर घुमक्कड़ हो गए और इससे आर्थिक संकट के बादल मंडराने लगे, क्योंकि उन्होंने नौकरी छोड़ दी तो आर्थिक संकट तो आना ही था। निराला जी ने समन्वय और मतवाला पत्रिकाओं का संपादन किया। तो यहाँ पर आपको अंडरलाइन करनी है इनके नीचे, यानी निराला जी ने समन्वय और मतवाला पत्रिकाओं का संपादन भी किया। जीवन में आर्थिक संकट के दिनों में ही उनकी पुत्री सरोज का आकस्मिक निधन हो गया, इसके नीचे भी अंडरलाइन करनी है। और उस समय उनके पास कफन के लिए भी पैसे नहीं थे। अब कोलकाता छोड़कर लखनऊ आ गए और इस अवधि में मैथिली शरणगुप्त और सुमित्रा नंदन पंत जैसे साहित्यिक मित्र मिले और महादेवी वर्मा के रूप में उन्हें एक छोटी बहन के दर्शन भी हुए। महादेवी वर्मा का एक पार्ट भी है आपके इलेवेंथ क्लास में, जैसे निराला भाई, जिसमें महादेवी वर्मा है वो जयशंकर इसके पास साथ निराला जी के साथ रह करके जो उन्होंने अनुभव किया उनको वो अपने कलम से कलमबद्ध करती है। आगे देखिए, लखनऊ से फिर प्रयाग आ गए, वहाँ दारागंज में स्थायी रूप से रहने लगे। निराला जी ने जीवन में आर्थिक संकटों की कभी भी चिंता नहीं की। हालांकि उनके जीवन में आर्थिक संकट रहा, लेकिन आर्थिक संकट के आगे वो कभी नहीं झुके। उनके व्यक्तित्व में गंभीरता, निर्भीकता, दया, क्षमा जैसे गुण स्पष्ट झलकते हैं। और 1916 से लेकर के उन्नीस सौ अट्ठावन तक, 1916 से लेकर के उन्नीस सौ अट्ठावन तक निरंतर साहित्य साधना में तल्लीन रहे थे, काव्य साधना करते रहे। यहाँ पर 18 नहीं अट्ठावन है।
संस्कृत भाषा में प्रवीण निराला जी ने हिंदी खड़ी बोली सीखी तथा कविता की ओर प्रवृत्त हुए। जूही की कली प्रथम कविता लिख करके, यानी 1916 में ही उन्होंने जूही की कली जो प्रथम कविता लिखी वो लिख करके और हिंदी सेवा में आगे बढ़ते गए। उन्नीस सौ बासठ ईस्वी में इस महान आत्मा का देहांत हो गया। यहाँ तक तो इनका एक सामान्य परिचय है। अब हम देखते हैं कि इन्होंने साहित्य में क्या-क्या लिखा। इनकी रचनाएं याद करनी है आपको। रचनाएं इसकी तीन चार भागों में विभाजित है। जैसे मौलिक रचनाएं उनकी कौन-कौन सी थी। मौलिक रचनाओं में अनामिका 1923 और परिमल 1930, गीतिका 1936, तुलसीदास 1938, कुकुरमुता, अणिमा, बेला, नए पत्ते, अपरा और अर्चना, ये इनकी मौलिक रचनाएं थी। इसके अलावा इन्होंने अनुदित रचनाएं भी लिखी, अर्थात उन्होंने जैसे अंग्रेजी से या और किसी भाषा से उसका खड़ी बोली में अनुवाद भी किया, जैसे महाभारत का हिंदी में अनुवाद किया है, तुलसी रामायण पर टीका लिखी है। इसके अलावा इन्होंने उपन्यासों की रचना की है। उपन्यास कौन कौन से लिखे, ये इनके मौलिक उपन्यास है अप्सरा, अलका, प्रभावती, निरुपमा, चोटी की पकड़, काले कारनामे, चमेली, ये इन्होंने उपन्यास भी लिखे थे। इसके अलावा देखिए कहानी संग्रह हैं इनके, निराला जी की कहानी संग्रह, जिसमें लिली, सखी, चतुरी चमार, सुकुल की बीबी और इसके ये तो इसके कहानी संग्रह हैं। इसके अलावा इन्होंने रेखा चित्र लिखे थे। रेखा चित्र लिखा था उन्होंने कुल्ली भाट और बिल्लेसुर बकरी हा, यानी ये आपको रचनाएं आपको याद होनी चाहिए, आपके आगे जीवन में भी काम आएगी। सन 1946 में निराला जी काशी नागरी निराला जी की काशी नागरी प्रचारण सभा ने जयंती मनाई थी 1946 में। यानी कहने का मतलब कि उन्होंने उनके काव्य को समझा। आगे देखिए इनका, अब हम पढ़ते हैं इसका काव्य सौंदर्य। काव्य सौंदर्य को आप ध्यानपूर्वक सुनेंगे। काव्य सौंदर्य सुनने के बाद आप किसी भी प्रश्न का उत्तर अच्छी तरह से दे सकेंगे। यानी इसमें से यदि आप किसी प्रश्न का उत्तर लिखते हैं तो आपका उत्तर गलत नहीं होगा, आपका उत्तर बिल्कुल सही होगा और इसी प्रकार का प्रश्न आपको इसमें पूछा जाएगा। तो देखिए, मुक्त छंद के प्रणेता छायावाद के चतुर स्तंभों में से एक महाकवि सूर्यकांत त्रिपाठी के काव्य सौंदर्य का विवेचन इस प्रकार किया जा सकता है। काव्य सौंदर्य का विवेचन करना होता है, काव्य सौंदर्य की समालोचना करनी होती है तो उसमें भाव पक्ष और कला पक्ष दोनों को देखा जाता है। सबसे पहले देखा जाता है भाव पक्ष, और भाव पक्ष में भाव पक्ष में जैसे मान लो यहाँ पर ये भाव पक्ष है, सबसे पहले भाव पक्ष, और भाव पक्ष में देखिए सबसे पहले है काव्य प्रवृत्ति। इसका एक पहला पॉइंट है काव्य प्रवृत्ति। निराला जी एक सफल छायावादी कवि थे। इनके काव्य में छायावाद की शैलीगत और विषयगत विशेषताएं दृष्टिगोचर होती है। उन्होंने प्रकृति के प्रत्येक क्रियाकलाप में मानव हृदय की अभिव्यक्ति के दर्शन किए हैं। मानव हृदय की अभिव्यक्ति के दर्शन किए हैं। प्रकृति और मानव के बीच भावात्मक समरसता स्थापित करने में पूर्ण सफलता प्राप्त की है, पूर्ण सफलता प्राप्त की है। दूसरा पॉइंट है इसका राष्ट्र प्रेम की भावनाएँ, जो कि इनके काव्य में भरी पड़ी है। निराला जी ने राष्ट्र प्रेम की कविताएँ भी लिखी है। उन्हें देश की हर वस्तु प्रिय है। राष्ट्र के लिए तन मन वार देने की भावना उनमें पाई जाती है। छोटी छोटी लाइनें आप लिखोगे तो आपके बहुत ही अच्छे उत्तर होंगे, प्रभावशाली होगा। जैसे राष्ट्र प्रेम, इसके आगे लिखना है कि जैसे महाराज शिवाजी का पत्र एक कविता है और जागो फिर एक बार, जो आपने इलेवेंथ क्लास में पढ़ी होगी, महाराज शिवाजी का पत्र और जागो फिर एक बार, इन दोनों कविताओं में निराला जी ने स्वतंत्रता का संदेश इस प्रकार दिया है कि जागो फिर एक बार, पशु नहीं वीर तुम, समर शूर क्रूर नहीं, काल चक्र में हो दबे, आज तुम राजकुंवर समर सरताज, जागो फिर एक बार। यानी हमें इसमें स्वतंत्रता से उबरने के लिए हमें जागृत करने का संदेश दिया गया है। तीसरा है इसमें शोषित और पीड़ित मानवीय भावनाएँ। उनके काव्य में शोषित और पीड़ित मानवीय भावनाओं का बहुत अधिक जिक्र हुआ है। निराला जी द्वारा लिखित कुकुरमुता, किसान, खुला आसमान, वह तोड़ती पत्थर, भिखारी, विधवा जैसी रचनाओं में प्रगतिवादी विचारधाराओं को अभिव्यक्ति प्रदान करते हुए समाज के वैषम्य पर कटु व्यंग्य ही नहीं अपितु मार्क्सवादी चिंतन की छाप भी पाई जाती है। आप इस प्रकार इनका लिखेंगे। जैसे कवि क्या लिखते हैं, आपने वो कविता पढ़ी है, वह तोड़ती पत्थर देखा मैंने उसे इलाहाबाद के पथ पर, वह तोड़ती पत्थर गुरु हथौड़ा हाथ करती बार बार प्रहार, यानी एक मजदूरिन का चित्र उन्होंने अपने शब्दों में बांधा है। तो ये थी मानवीय भावनाएँ। और इसमें चौथा जो है वो है मानव मन के अंतर्द्वंद की व्याख्या। और ये आ जाता है आपके राम की शक्ति पूजा जो कविता आपके जो काव्य में है, आपके जो पाठ्यक्रम में है, उसमें से यदि कोई भी प्रश्न आ जाता है तो आप इस पॉइंट का यदि आप लिख देते हैं तो भी आपका उत्तर है वो काफी हद तक सही होगा। कवि ने राम की शक्ति पूजा काव्य में अन्याय पर न्याय की, असत्य पर सत्य की, अधर्म पर धर्म की, रावणत्व पर रामत्व की, निराशा पर आशा की विजय दिखलाकर सांस्कृतिक प्रतिमानों को प्रस्तुत किया है। आगे देखिए, कवि ने हताशा से त्रस्त मानवता को दानवता की शक्ति से संपन्नता के विरुद्ध निरंतर संघर्ष करने की प्रेरणा दी है। शक्ति की आराधना में निराश राम की आशा इस प्रकार व्यक्त होती है, यानी जब श्री राम निराश हो गए थे यानी जब वो यज्ञ कर रहे थे और यज्ञ में उनके जो नीलकमल है, जो आहुति देनी होती है, वो नीलकमल समाप्त हो गए थे, तब उन्होंने उस निराशा में भी एक आशा देख करके और उन्होंने जो अपने विचार व्यक्त किए थे, तब कवि क्या कहते हैं कि कहती थी माता मुझको राजीव नयन, दो नील कमल है शेष अभी ये पुरुष चरण, पूरा करता हूँ देकर माता एक नयन। यानी मेरी माँ है वो मुझे राजीव नयन कहा करती थी, तो मेरे ये जो दो नील कमल है इनमें से मैं एक नेत्र दे करके भी मैं इस यज्ञ को पूरा करूँगा। तो यानी निराशा में भी आशा देखना इस कविता का प्रमुख ध्येय है। आगे देखिए इसका कलापक्ष। कलापक्ष में निराला जी का कार्य भावपक्ष के समान कलापक्ष में भी श्रेष्ठता की श्रेणी में आता है। इनके कलापक्ष की विवेचना इस प्रकार की जा सकती है। सबसे पहले है भाषा शैली और अलंकार। निराला जी की भाषा अभिव्यंजना के अनुकूल अत्यंत संयत है। उन्होंने प्रत्येक शब्द का प्रयोग रूप, रस और भाव के अनुकूल किया है। इसमें कोई संदेह नहीं है कि वे एक कुशल कुशल शब्द शिल्पी थे, कुशल शब्द शिल्पी थे। ये इसका पहला पॉइंट है। उनके शब्द चयन में ध्वन्यात्मकता है, चित्रोपमता है, संगीतात्मकता का अद्भुत समन्वय पाया जाता है। उनके काव्य में ओज, माधुर्य, प्रसाद गुणों का प्रयोग होता है, जिससे भाषा सजीव हो उठी है। ओज, प्रसाद, माधुर्य गुणों से भाषा सजीव हो उठी है। शब्द प्रयोग कैसा है देखिए, शब्द प्रयोग में इसमें तीन विशेषताएं हैं इसकी। बंग शैली से प्रभावित तत्सम शब्दावली का प्रयोग हुआ है, क्योंकि बांग्ला के थे वो। दूसरी है सरल सुबोध भाषा है। तीसरा इसमें उर्दू शब्दों का प्रयोग भी हुआ है, इनके काव्य में उर्दू शब्दों का प्रयोग भी हुआ है। तीसरा है इसका अलंकार सौंदर्य या अलंकार प्रयोग। कवि ने यानी कवि ने अलंकारों के स्वाभाविक प्रयोग से अपने काव्य को सजाया है। अलंकार प्रयोग में कवि ने पूर्ण स्वच्छंदता से काम लिया है। उनके काव्य में अनुप्रास, रूपक, उत्प्रेक्षा, उपमा, अनुप्रास, संदेह इत्यादि अलंकारों में मूर्त अमूर्त सभी प्रकार के उपमानों की योजना इनके काव्य में देखी जा सकती है। इनका काव्य जो है वो इन अलंकारों से सजा हुआ है। जैसे जब श्री राम की एक मुद्रा का वर्णन करते हुए कवि क्या कहते हैं कि भूधर जो ध्यान मग्न, भूधर जो ध्यान मग्न, यानी उत्प्रेक्षा इसमें अलंकार हो गया। केवल जलती मशाल, यानी उधर जब युद्ध का समय था, जब श्री राम अपने शिविर में या अपने आवास पर बैठे हुए थे, तो उस समय की बात है कि वो ध्यानमग्न बैठे थे। जिस प्रकार भूधर, जिस प्रकार एक पर्वत है वो वो जैसे ध्यानमग्न होकर के बैठा रहता है, उसी प्रकार श्री राम है वो कैसे लग रहे थे, पर्वत के समान लग रहे थे। चौथा है इसमें छंद विधा। छंद कैसा है देखिए, निराला जी ने छंद के क्षेत्र में सबसे बड़ी क्रांति की है। वह हिंदी में छंद के बंधन को तोड़कर भावधारा को उन्मुक्त करने वाले प्रथम कवि है। उन्होंने रबड़ और केंचुआ आदि अनेक नए छंदों का प्रयोग किया है, यानी उनके काव्य को रबड़ छंद में लिखा गया माना जाता है। रबड़ छंद में इसलिए माना गया है क्योंकि इनके काव्य में किन्हीं शब्दों का या किन्हीं जो वर्ण है उन वर्णों की निश्चित संख्या नहीं है। उनके वर्ण है वो कितने ही हो सकते हैं, कितने ही कम हो सकते हैं और कितने भी ज़्यादा हो सकते हैं, यानी इनका जो काव्य है वो रबड़ की तरह बढ़ता जाता है। इनके छंद मात्राएं कम या अधिक हो सकती है, लेकिन गति और लय अवश्य होनी चाहिए। ये इनका काव्य सौंदर्य है। आगे देखिए, घनाक्षरी इत्यादि छंदों को नए ढंग से उन्होंने प्रयोग में लिया है। संक्षेप में कहा जा सकता है, आप नीचे लिखेंगे, अतः संक्षेप में कहा जा सकता है कि भाव, भाषा शैली और छंद और कल्पना को आधुनिक कवियों में सर्वाधिक सफलता निराला जी को ही मिली है। भाव, भाषा शैली, छंद और कल्पना में आधुनिक कवियों में सर्वाधिक सफलता जो मिली है वो निराला जी को मिली है। वह हमारे साहित्य के आधुनिक युग के श्रेष्ठ कलाकार हैं। आधुनिक युग के श्रेष्ठ कलाकार हैं, ये आप काव्य सौंदर्य में लिखेंगे। अब हम पढ़ेंगे व्याख्या, जिसमें राम की शक्ति पूजा के बारे में दिया गया है, और आइए हम पढ़ते हैं व्याख्या। राम की शक्ति पूजा में से मैंने जो पद्यांश चुना है आप इसको एक बार सुन लीजिए। वैसे ये सरल सुबोध भाषा है तो इसकी आप व्याख्या कर सकते हैं, लेकिन प्रसंग का आप ध्यान रखेंगे, शैली का ध्यान रखेंगे कि आपको किस प्रकार लिखनी है। यदि आप और भी इससे अधिक व्याख्या करवाना चाहते हैं तो आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं, मैं इनकी पूरी व्याख्या आपको समझा दूंगा पूरे काव्य की। तो सबसे पहले आप देखिए, कुछ क्षण तक रहकर मौन सहज निज कोमल स्वर, बोले रघुमणि मित्रवर विजय होगी न समर, विजय होगी न समर ये नहीं रहा नर वानर का, राक्षस से रण उतरी पा महाशक्ति रावण से आमंत्रण, अन्याय जिधर है उधर शक्ति, कहते छल छल हो गए नयन, कुछ बूंद पुनः ढलके दृग जल, रुक गया कंठ चमका लक्ष्मण तेज प्रचंड। किस समय की बात है ये कि यानी जब श्री राम रावण से युद्ध के बारे में सोच रहे थे, तब कुछ समय तक मौन रह करके और कोमल स्वर में अपने सैन्य वीरों से कहते हैं, रघुमणि बोले कि हे मित्रों, विजय होगी न, अर्थात हम रावण से विजित होंगे या नहीं होंगे, ये बार बार संशय हो रहा है।
और आज मैंने ये देखा है, विडंबना यह है कि यह जो युद्ध है, समर यानी युद्ध, यह नर और वानर यानी वानरों का और राक्षसों का, वानर सेना और राक्षसों के मध्य ही युद्ध नहीं रहा है, बल्कि इस युद्ध में रावण के आमंत्रण पर, रावण का आह्वान पा करके और महाशक्ति स्वयं युद्ध में आ गई है। लेकिन विडंबना यह है कि दुख इस बात का है कि जिधर अन्याय है उधर ही शक्ति है वो पक्षपात कर रही है। अर्थात जिधर रावण अधर्मी है, असत्य है, यानी रावण जो है वो पापी है, लेकिन फिर भी शक्ति है वो उनका साथ क्यों दे रही है, यह दुख की बात है। यहाँ पर कवि के व्यक्तिगत जीवन का अनुभव भी इस इन पंक्तियों में परिलक्षित होता है। कहते छल छल हो गए नयन, अर्थात ऐसा कहते कहते उनकी आंखों से आंसू बह चले। कुछ बूंद पुणे ढलके दृग जल, यानी आंखों से आंसू ढलकने लगे, रुक गया कंठ, कंठ अवरुद्ध हो गए। चमका लक्ष्मण तेज प्रचंड, जब श्री राम को इस प्रकार दुखी देख करके और उनके अनुज लक्ष्मण जो है उन्होंने अपने प्रचंड तेज से अपनी अपनी भाषा में एक आह्वान किया कि मैं इस युद्ध में श्री राम की हार नहीं होने दूंगा, वो आगे की बात है। तो आप इसे सबसे पहले आप प्रसंग लिखेंगे, तो प्रसंग आपको किस प्रकार लिखना है देखिए। प्रसंग में लिखेंगे आप कि प्रस्तुत पद्यांश हिंदी साहित्य के सशक्त हस्ताक्षर एवं छायावाद के प्रमुख स्तंभों में से एक महाकवि सूर्यकांत त्रिपाठी द्वारा विरचित राम की शक्ति पूजा काव्यखंड से उद्धृत है। सबसे पहले आप यानी प्रसंग जो लिखा जाता है तो वो प्रसंग ही अच्छी तरह से होना चाहिए। प्रसंग अच्छा नहीं होगा तो जो परीक्षक होगा वह ये देखेगा कि इसने उत्तर तो लिखा है लेकिन इनकी जो शैली है वो अप्रभावी है। जब राम रावण की युद्ध राम रावण युद्ध की तैयारियां हो रही थी तब श्री राम को बार बार संशय हो रहा था। अपने सेनापति और अन्य सैन्य वीरों को शक्ति के संशय को व्यक्त कर जो विचार रखा वही इन पंक्तियों में उल्लेखित है। अब आप इनकी व्याख्या कैसे करेंगे? व्याख्या में लिखेंगे कि कवि निराला वर्णन करते हुए कहते हैं कि श्री राम कुछ समय तक मौन रहकर सहजी चिंतन भाव से अपने कोमल स्वर में बोले, हे मित्रवर। जैसे देखिए इसमें जो जो चिन्ह लिखे गए हैं हे मित्रवर, तो इसका अर्थ है कि यहाँ पर विस्मय सूचक चिन्ह लगाना है, तो विस्मय सूचक चिन्ह का आप प्रयोग करेंगे। इस युद्ध में हमारी विजय होगी कि नहीं, यह बार बार संशय हो रहा है, क्योंकि यह युद्ध वानर सेना और राक्षसों के मध्य नहीं रहा, अपितु इस युद्ध में रावण के आह्वान पर महाशक्ति भी रावण के पक्ष में युद्ध मैदान में उतर गई है।
बार बार यही आश्चर्य हो रहा है और दुख हो रहा है कि शक्ति भी अन्याय का साथ दे रही है। ऐसा कहते कहते श्री राम की आंखों में अश्रुधारा बह चली, कंठ अवरुद्ध हो गए, अर्थात वाणी नहीं निकल पा रही थी। यह देख करके लक्ष्मण ने अपना प्रचंड आवेग व्यक्त किया। यहाँ तक आप इसका, इसकी व्याख्या लिखेंगे। इसके बाद आपको लिखना है इसमें काव्य में आपको विशेष क्या नजर आ रहा है। विशेष के लिए आप ध्यान में रखेंगे कि विशेष जो होता है उसमें जो आपको क्या विशेष लगता है, एक तो भाव पक्ष का दे दीजिए, एक कला पक्ष का दे दीजिए, यानी भाव पक्ष और कला दो बातों का आप विशेष है वो दे दीजिए। इसमें इसका कोई भी मायना या कोई स्पष्ट पैमाना नहीं है कि आप जो मैंने लिखा है वही आप लिखेंगे, जो पासबुक में लिखा हुआ है वही आप लिखेंगे। आपको क्या लगता है उसके बारे में आपको लिखना है, बिल्कुल आपका उत्तर सही होगा। सबसे पहले देखो जो मुझे लगा, मानव मन के अंतर्द्वंद को व्यक्त किया गया है, यानी इसमें श्री राम है वो मानव लीला कर रहे हैं और मानव लीला करते हुए जब उनके सामने युद्ध का समय आता है तो वे एक अंतर्द्वंद में फंस जाते हैं, यानी मेरी विजय होगी कि नहीं, मेरा काम होगा कि नहीं। और जिससे महाशक्ति को अन्याय का साथ देते हुए भी बताया गया है कि मानव व्यवस्था में इस प्रकार की जो अव्यवस्थाएं होती है, विषमताएं होती है, उनको व्यक्त करने का प्रयास भी किया है। भाषा सरल, सहज और सुबोध है। भाषा सरल, सहज और सुबोध है। पुनरुक्ति प्रकाश, स्वभावोक्ति अलंकारों का प्रयोग हुआ है। पुनरुक्ति प्रकाश का इसमें आपके एक शब्द आया हुआ है छल छल, तो इसमें पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है। संवाद शैली का प्रयोग द्रष्टव्य है, यानी जैसे संपूर्ण कविता है वो ऐसे लग रहा है जैसे संवाद हो रहा है, यानी आपस में बातचीत हो रही है और बहुत ही प्रभाव शैली में, प्रभावी शैली में बातचीत हो रही है। तो आज का पाठ हुआ पूरा। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। आप इसमें जो स्क्रीन पे नंबर देख रहे हैं, आप इससे जुड़ करके भी अपनी समस्याओं से संबंधित कोई भी, यानी हिंदी साहित्य की सामग्री से संबंधित एक बात आपको और बता देता हूं कि जब परीक्षा के मात्र दस दिन रहेंगे तब एक मॉडल पेपर और जितना भी आज तक पढ़ाया है उनके सारे पीडीएफ, उनका सारा का सारा पीडीएफ मैं आपको भेजने का प्रयास कर रहा हूं, ताकि प्रत्येक विद्यार्थी है वो यहीं से डाउनलोड करके और उनका प्रिंट लेकर के और अपने भविष्य के लिए भी सुरक्षित रख सके, अपने आने वाले साथियों को भी दे सके। तो तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।